तो आज मैं शेयर करूंगी लेप्टोबर राइस का फ्राइड राइस की रेसिपी कभी कभी हमारे फ्रीज में कुछ चावल बच जाते जिसे खाने का हमें मन नहीं करता अगर आप इस तरीके से बना के खाओगे तो आपको बहुत अच्छा लगेगा यम्मी है डेलिसियासी की रेसिपी बहुतest तो चलिए इस रेसिपी को आभी हम देख लेते हैं तो फ्रेंस लेप्टोबर राइस से फ्राइड.ध राइस बनाने Three jedoch Time कर सकते हो यह मुम्फूली यह मिक्स ड्राइफूट इसमें है कोप्रा ड्राइ नारियल काजू और किस्मिस यह ऑप्शनल है आप स्कीप भी कर सकते हो और तरका में हमें चाहिए एक बेलीप्स तेजपत्ता दो ड्राइ रेट चिली सुखा लाल मिल्च जीरा क्यूमिन चोटी यह में तरके में चाहिए और सब्जीयो में मैंने ले लिया है ग्रेट गाजल, कैप्सिकं, सीमलमीर्ज बारिक कटा हुआ, टमेटो, बारिक कटा हुआ बीम्स, प्याज यह स्प्रिंग अनियन और हरी मीच और हरी मीच हरी मीच अप्शनल है तो चलिए बनाना शुरू करते तो फ्रेंज यहां मैंने कड़ाई में तीन टेबल स्पून वाइट वाइल गरम कर लिया है अब मैं इसमें तरका देरूंगी और मैं कड़ी पत्ता भी इसमें दूंगी यह ऑप्शनल है कड़ी पत्ता और राई अब मैं इसमें पीनट्स मुमफुली आट करूंगी पैस का ख्लेम हमें मीडियम लो में रखके इसे सौते करना है मुमफुली सौते हो गया है अब मैं इसमें ड्राई फूट्स आट कर दूंगी आप इसमें सारा वेजिटेबिल आट करूंगी कैरट कैपसिकम प्यास बीन्स और टमाटोस अब मैं इसमें एट करूंगी स्वाद अनुस और नमाट हाप टी स्पून चीनी हाप टी स्पून कश्मीरी रेच चिली पाउदर और हाप टी स्पून हल्डी पाउदर इसको हमें अच्छे से फ्राई करना है वेजिटेबिल को तो सबजी हमारा सॉप्ट हो गया है अब मैं इसमें राइस को एट करूंगी और इसे सबजी के साथ बहुत अच्छे से हम मिला लेंगे सबजी और चावल को मैंने अच्छे से मिला लिया है ये बन के त्यार भी हो गया है अब मैं इसके उपर से कटा हरा धनिया और स्प्रिंग अनियान को डाल दूँगी ये बहुत टेस्टी लगता है स्पेशली नास्ते में ये आप खा सकते हो बहुत सारा सबजी ये इसमें डाले जाते हैं अब मैं इसमें आट करूंगी भूना मसाला इसमें है धनिया जीरा साबुत लाल मिर्च और गरम मसाला छोटी लाइची लॉंग अदाल चिनी को मैंने रोस्ट करके फिर इसको मिक्सी में पीस लिया और थोड़ी सी चाट मसाला तो हमारा ये लेप्टोवा राइस का फ्रायड राइस बनके तयार है इससे अब मैं सार्फ करूंगी तो फ्रेंज ये मेरा बन के तैयार हो गया है लेप्टोबर राइस कि फ्रैट राइस ये बहुत येम्मी उनडिलीसियस है इसको उपर से मैंने थोड़ा सा देशी घी एट करूंगी और धनियापत्ता भी एट कर दिया है थोड़ा सा देसी घी इसका स्वाद बराता है देसी घी और निम्बू का जूस यह बहुत यम्मी लगते हैं खाने में तो प्लीज इस रेसिपी को घर पे ट्राइ करना फ्रेंज अगर मेरी रेसिपी पसंद आए तो प्लीज लाइक, कमेंट, शेयर और सब्सक्राइब माई च